कि नाम जपने में कोई पैसा नहीं लगता, कोई धर्म नहीं छोड़ना, काम धंधा नहीं छोड़ना, परिवार नहीं छोड़ना, कोई अलग कहीं जाना नहीं। आप घर परिवार में रहते हुए मालिक का नाम ले सकते हैं, मालिक की प्राप्ति कर सकते हैं। पर यह संभव है अगर आप सच्चे दिल से, सच्ची भावना से मालिक का नाम जपें तो, और कोई तरीके से नहीं। तो भाई लगातार स्मरण करते रहो। ये मत सोचो कि आप कल करेंगे, परसों करेंगे, ये तो मन के दांव हैं जो दांव पे दांव चलाता जाता है कि मैं तो करूंगा ही करूंगा सुमरन, मालिक जाने उसका काम जाने। आधा घंटा कम से कम सुबह शाम, ऐसे आधा घंटा शाम को, आधा घंटा सुबह मालिक की याद में लगाया करो। फिर इस घोर कलयुग में खुशियां हासिल हो सकती हैं। ऐसे ऐसे सेवादार देखे बड़ा खुशी से आया करते, आना सेवा करना, हमने कभी अल्फ से बे नहीं कहा, अपने आप ही मन के हत्थे चढ़े, अपने आप ही दूर हो गए। चलो सुबह का बुला शाम को घर आता है, मालिक उन्हें भी माला माल करता है, कोई कमी नहीं छोड़ता। पर यह देखने में आता है चंद लोग ऐसे होते हैं जो मन के गुलाम हो जाते हैं, क्योंकि उनके मनपसंद बात नहीं होती। और संत फकीर जैसे जैसे युग बदलता है वैसे वैसे अपनी वाणी, अपना तौर तरीका बदलते चले जाते हैं। वो एक जैसा तौर तरीका नहीं रखते, समय के अनुसार उनका हर चीज बदलती है। और वो किसी से राय नहीं लेते कि मैं बदलूं कि ना बदलूं। जैसा उनका मौला सतगुरु अल्लाह वाहिगुरु कहता है, वो वैसा ही समय के अनुसार वो चीज में परिवर्तन करते चले जाते हैं। कईयों को ये पसंद नहीं आता, तब तो ऐसा नहीं था, अब ऐसा है, पहले ये था अब वो नहीं। तो भाई पहले तो बात कुछ और थी, सतगुरु के वचन दिन दुगनी रात चौगुनी, आज बात कुछ और है। तो ये तो इंसान की आंखों पे पर्दा है मन का, या उसके झूठे अज्ञान का। वो अज्ञानी होता है, उसको लगता है कि मैं बड़ा ज्ञानवान हूँ, वो सब झूठ। तो आंखों पे पर्दा पड़ जाता है, उसे लगता है कि ये आ, सही नहीं है, मेरे हिसाब से चलो तो सही है। तो नहीं भाई, संत पीर फकीर अल्लाह वाहिगुरु मालिक के हिसाब अनुसार जैसा हुक्म, ज्यों ज्यों हुक्म तिवे तिवे कार, वो मालिक जैसे जैसे हुक्म करता चला जाता है वैसे वैसे आ, कर्म आ, संत पीर फकीर करते रहते हैं और उसी से लोगों का भला होता रहता है।
खबरों में बने रहने के लिए सब्सक्राइब करें Sach Kahoon और बेल आइकन दबाकर पाएं लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले।